क्रिशी मंत्री कमल पटेल ने कॉंग्रेस पर आरोप लगाते हुए कहा कि कॉंग्रेस ने कॉपरेटिव सोसाइट्री को कुछ नहीं दिया था लेकिन हमने 800 करोर रुपए डाला उन्होंने कहा करज माफी का वादा भाजपा ने नहीं कॉंग्रेस नहीं किया था लिए फसल बीमा योजना का पैसा दिलाया जो कॉंग्रेस ने नहीं दिलाया था भाजपा सरकार ने हमेशा किसानों के हित्में फैसले लिए हैं हमारा उद्देश यह है कि किसानों की आए बढ़े प्राण जाए पर बच्चन ना जाए और लोगों ने खरम भरवा हैं लोगों से कि आपका सरकार आते है कि 10 दिन के अंदर करज माफ कर देंगे तो लाग तक का सभी किसानों का और राउल गांदीजी ने भी कहा था सभाओं में कि अगर 10 दिन में करज माफ नहीं किया तो मैं मुख्यमंत्री बदल दूँगा लेकिन कांग्रेस जो कहती है वो करती रही है और धोका देती है और धोका देके एक बार जिस्टेक तो दुबारा कभी नहीं और इसलिए जन का उद्गाटन किया और पहला ओडर जो दसकत किये उन्होंने लिखा कि सारे दो लाक तक के 31 मार्ट दोहजार अधारा तक के बकाया फसल रिन माफ किया जाता है दसकत कमल नाथ और प्रमुक सच्ची राजोरा से आदेश निकला दिये मान्य मुख्यमंत्री शिवराज एंनों ने दिया था वहमने दावरी उन्होंने दिया ठीक वह इस वान्य मुख्यमंत्र जी चीक मरता संभ मुखांघ को अर् यह द्होंकानः धरी गांग्रे ने किया दूसरी बात कर्जमाफिक का बादा भार्ति यहूब्य हिंता पार्टी नहीं किया कि संगीत 500 लेहरियो से कि सांस्क्रिभ एक ताने बाने तक चंबल के बीणों से नकसल्वादियों के गडता जोपड़ी से मेहलों तर ठेलों से मेलों पपक्डंडियों से सडकों तर गाउं से शहरों तर व्यापार से उध्यों तर राज़डीटी से उठनीति तग्राश कमी जेle कि ha आप देख रहे हैं दखल न्यूज